अस्सलाम वालेकुम, a very warm welcome to my channel cooking and baking with Irsa. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मेरी रेसिपी का वेट कर रहे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं जी homemade khoya और वो भी खालिस दूध से। तो ये मज़ेदार सा khoya किस तरह से बनाया जाता है घर में, बनाना बहुत आसान है और बहुत इजीली ये बन जाता है। तो ये किस तरह से बनाया जाता है चलें जी देखते हैं और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने एक अदद ले लिया जी कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने ढाई किलो दूध डाला है, ठीक है। ये फ्रेश और फुल फैट मिल्क है, इसको मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। जैसे इसमें उबाल आएगा, ये देखें जी आ गया उबाल इसमें। तो अब हमने क्या करना है, जैसे इसमें उबाल आएगा हमने इसको तेज़ आंच पे कंटिन्यूसली स्टिर करते जाना है, मतलब इसको हिलाते जाना है, इसकी साइडें साफ़ करते जाने हैं और इसको मुसलसल नीचे से साइडों से बस हिलाते ही जाना है और तेज़ आंच पे, ठीक है। तेज़ आंच पे क्या होता है कि एक तो ये जल्दी पक जा बन जाता है और दूसरा ये कि जो है लगने के चांसेस कम होते हैं तेज़ आंच पे। हल्की आंच पे आप छोड़ दो तो वो नीचे भी लगने लग जाता है, ठीक है। तो ये देखें कंटिन्यूसली इसको हिलाते जा रहे हैं और दूध की कंसिस्टेंसी थिक होती जा रही है और कम होती जा रही है, ठीक है। तो इसी तरह से आपने इसको हिलाते जाना है, मुसलसल साइडें साफ़ करते जाने हैं, क्योंकि साइडें अगर नहीं साफ़ करेंगे तो वही साइडें जो है वो फिर लगने शुरू हो जाएंगी और जब वो साफ़ करेंगे तो उस, उसकी जो ब्राउनिश सा जो हो जाता है ना वो कलर नहीं चाहिए हमें और वो फिर उसमें आ जाएगा। और ये देखिए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ। तकरीबन इसको बनाते हुए लगा था मुझे पौना पौना घंटा लग गया था इसको, ठीक है। पौने घंटे से एक घंटा लग गया इसको बनाते हुए, मुसलसल सर पे खड़े होके। तो आपने इसको क्या करना है कि बस यही इसकी टेक्निक है, कंटिन्यूसली इसको इसकी साइडें साफ़ करते जाएं और इसको हिलाते जाएं, ना ये नीचे लगे ना ये साइडों पे लगे, मतलब कहीं पे भी इसकी थिकनेस, कहीं भी इसकी थिक लेयर ना बने ना, पतली सी भी नहीं बनने देनी है। और ये देखें जी कितनी कंसिस्टेंसी इसकी कम हो गई और जब इस स्टेज पे आ जाता है तो ये इतने बबल्स बनते हैं इसके और बबल्स उड़ते हैं ना, बिलीव मी। यहाँ पे आप थोड़ी सी आंच हल्की कर लें क्योंकि अब इसकी जो है कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक हो गई होती है, तो अब इतना टाइम नहीं लगता है, मीडियम कर सकते हैं आप। और ये है कि वरना जो छींटें होती हैं ना वो हाथ पे पड़ती हैं, और अगर आपके पास कोई ग्लव्स या कोई मतलब किचन नैपकिन है तो वो अपने हाथ पे लपेट लें, इससे क्या होगा कि आपके हाथ भी बच जाएंगे जलने से। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी इसकी कंसिस्टेंसी थिक हो चुकी है। साइडें ही देख लें, मैं मुसलसल साथ साथ आपके सामने साफ़ करते जा रही हूँ। इससे क्या हो रहा है कि ना ही लग रहा है और अच्छे से जो है एक ही कलर में, वरना कहीं से डार्क ब्राउन और कहीं से ब्राउन और कहीं से मतलब हल्का कलर।
तो इस तरह से इसका कांस्टेंट सा कलर रहेगा और अच्छे से सारा इवन इवनली जो है वो पकता जाएगा और khoya हमारा बन, बनता जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल पकने की स्टेज पे आ गया है और मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ कि ये ऑलमोस्ट डन है। अब ये जितना थिक हो चुका है ना, इतना ही थिक हमें चाहिए क्योंकि मज़ीद जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसने मज़ीद और थिक हो जाना है। तो अब हम इसको निकालते हैं प्लेट में और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और ये बिल्कुल पक गया। यहाँ पे मैंने मीडियम आंच कर दी थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बबल्स बन रही थी इसके अंदर। तो वो बबल्स फिर हाथों पे पड़ते हैं और छींटें इतनी गर्म होती हैं ना कि हाथ जलने का ख़तरा होता है। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ये एक एक जगह पे ना मतलब अब ठहरने लग गया। अब इसमें वाटर वाली कंसिस्टेंसी नहीं है तो मैंने यहाँ पे चूल्हा बंद कर दिया और अब हम इसको प्लेट में निकालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो khoya वो है वो रेडी हो गया। ढाई किलो दूध था और ढाई किलो दूध में हमारा तकरीबन तकरीबन ये आधा किलो के करीब था। पूरा आधा किलो मुझे नहीं लगता आधा किलो होगा, लेकिन यह है कि ये रेडी हो गया बिल्कुल, ठीक है। डेढ़ पाव से ज़्यादा और आधा किलो से कम है। ये देखिए कितनी अच्छी इसकी थिक सी कंसिस्टेंसी हो गई है। ये अब यहाँ पे ठंडा हो गया ना। और ये देखिए कितना इवनली इसका कलर आया, ये नहीं कहीं से डार्क ब्राउन है या कहीं से जला हुआ है, एक जैसा पूरे खोए का कलर है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा बना था और बहुत ही इजीली आराम से बन गया। बस इसकी यही टेक्निक आपको फॉलो करनी होती है कि इसको आपने मुसलसल स्टीर करते जाना है, साइडें साफ़ करते जाना है, हिलाते जाना है, कहीं लगे नहीं। और try to use non stick pan, वरना दूसरे में बहुत ज़्यादा लगता है। तो उम्मीद करती हूँ जी मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे हुए बेल के आइकन को भी ज़रूर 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 प्रेस किया करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुँच सके। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में आपसे मिलूँगी। जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा मुझे भी और अपने आप को भी। इंशाल्लाह अल्लाह हाफिज़, नेक्स्ट रेसिपी में मिलेंगे।